से दिमाग से एक बात जरूर निकाल लीजिए कि हम लोग आपके विरोधी हैं, हम लोग आपके विरोधी नहीं है, पर आशा नहीं है कि हम लोग नहीं चाहते हैं। लेकिन हमारे और से दिल से हम बता रहे हैं, कोई दिमाग वाली बात नहीं कर रहे हैं, दिल से हम चाहते हैं कि हम सब लोगों को साथ लेके चले, आप लोगों को भी साथ लेके चले। पार्टी भूमियारों से महब्बत करता है। भूमियार के खिलाफ है। आप लोग इस तरह का भरम मत पालिए, ये बात मैं दिल से कहा रहा हूँ, इसमें दिमाग की कोई सियासत का कोई दखल नहीं है, कि भूमियार विरोधी आरजिडी है। लालू यादब और उनकी पार्टी पर ये इल्जाम लगता रहा है। शायद इसी इल्जाम को हटाने के लिए, इसी इल्जाम को मिटाने के लिए तजस्वी आदब को ये बयान देना पड़ा। तजस्वी आदब का बयान जैसे ही आया कि तजस्वी भूमियारों के हिताशी है, तजस्वी और उनकी पार्टी भूमियारों से महबत करती है, तो लोगों ने सोशल मीडिया पर लिखना शुरू कर दिया और ये कहना शुरू कर दिया, कि हुजूर अगर भूमियार के हिता सरकार किस मामले को लेकर के उन्हें उनका बदला ले रही उन성이 उन फिर अगर आपको भूमियार से है तो नफरत अनन सिंग से क्यों है इसलिये क्योंके अनन सिंग जेल में इन दिनों बंद है वो सजा गाट रहे हैे और वो अपनी जो जिन्दिगी है सुबा और शाम दिन और रात वो बेवर जेल की दीवारों को तकते हुए छट को देखते हुए गुजार रहे हैं तो अगर आपको महबब भूमियार से है तो एक भूमियार के बड़े नेता है अनन सिंग जिनकी विदाईकी तक चली गई उन्हें जेल में क्यों बंद कर रखा है आप उन्हें छोड़िये ये सारा जो मामला है ये जो सारी बाते हैं वो तेस्वी आदब की उस भाशन और उस तक्रीर के बाद आया है जब उन्होंने किरिशन सिंग को याद करते हुए कहा कि लोग ये रूमर फैला चुके हैं लोग ये अफवा फैला चुके हैं कि आरजेडी जो है वो भूमियारों के विरोधी है आरजेडी भूमियार को पसंद नहीं करती है और भूमियार समाज के लोग आरजेडी को वोट नहीं देते हैं शायद इसी मामले को लेकर के तेस्वी आदब ने अपनी जबान से सफाई दी और कहा कि भूमियार भाई लोग आप टेंशन मत लीजिए आप चिंता मत कीजिए एटू females एट की पार्टी हम चलाते हैं और एटू自ड में आप भी आते हैं इसलिए भूमियार से हमें कोई रिकत नहीं है कोई नफरत नहीं हैं बलके आपसे मुहबबत है और आप ये जो बात सुन रहे हैं मेरी जबान से वो हम दिल से कह रहे हैं इसमें दिमाग का कोई दखल नहीं है हम दिमाग नहीं लगा रहे हैं कि राजियूती फायदे के लिए आपको कह रहे हैं बलकि हम दिल से महबबत जताते हुए आपको कह रहे हैं कि भूमियार से हमको बड़ा प्रेम है और भूमियार के लिए सभी जात के लिए सभी धर्म के लोगों के लिए हम काम कर रहे हैं और काम करते रहेंगे तो जिस वी कि इस बयान के बाद लोगों ने सवाल कर रहे हैं शुरू कर दिये हैं कि आखिरकार जिब हुम्यार से मुहबत है तो आनन सिंको जेल में क्यों डाला हुआ है